सो हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं अपने उम्र के लोगों के लिए जो कि कुछ पैसा कहीं ना कहीं से बचा रहे हैं, उनके लिए एक सबसे best investment ऑप्शन बताऊंगा जो मैं खुद भी अपने लिए करता हूं और मैं इनिशियल में इसमें थोड़ी सी गड़बड़ी किया था, इसलिए मैं आप लोगों को कुछ टिप्स भी दूंगा जिनको ध्यान में रखना है आप लोगों को अपना इन्वेस्टमेंट करने से पहले। तो अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट करने लायक हो चुके हैं, कहीं से पैसा बचा रहे हैं, चाहे आपकी पॉकेट मनी से वो पैसा आ रहा हो या फिर कहीं से आप लोग ट्यूशन पढ़ा करके या फिर किसी भी तरह से एज अ फ्रीलांसर आप लोग काम करके पैसा कमा रहे हो, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आप पैसा अभी सेव नहीं करते हो, अभी उन पैसों को सेव करके इन्वेस्ट नहीं करते हो, जब भी आप लोग 30-40 साल के होगे ना तो आप लोग हमेशा पछताओगे। क्योंकि 30 से 40 साल के बीच वाली जो एज होती है ना, ये बिल्कुल से कह सकते हैं कि जो मिच्योर्ड नहीं भी होता है वो मिच्योर्ड वाली सोच रखता है। फिर वहाँ पे जाकर के सोचता है कि हमने क्या-क्या गलतियाँ करी हैं, हमने उस समय अगर ये गलती ना करी होती तो आज हम यहाँ पर होते। तो इसीलिए दोस्तों, हमारे बड़े बूढ़े कहते हैं, हमेशा हमें सलाह देते हैं बचपन से ही, जब हम 12 साल के हो जाते हैं, जब भी वो 5 रुपये देते हैं तो बोलते हैं कि इनको सही से खर्चा करना। जब भी वो 500 रुपये देते हैं तो हमें कहते हैं कि इसको सही से खर्चा करना, इसमें से कुछ पैसे बचा करके रखना, ठीक है। क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा जितनी ज़्यादा सेविंग करेंगे उतनी ज़्यादा हमारे लिए ही फ़ायदा होगा। क्योंकि देखिए, अगर हमारे पास कोई ड्रीम्स है, अगर हमारे पास कोई ड्रीम है कार वार खरीदने का, तो हमें एक प्रॉपर एज चाहिए उस चीज़ को हैंडल करने के लिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हम एक उस गोल को, जैसे कि अभी मैं 12-13 साल का हूं तो मैं नहीं चाहूँगा कि मैं लैम्बोर्गिनी खरीद करके ला करके घर पे रख लूँ। मैं सोचूंगा कि आने वाले 10 साल बाद मेरे पास लैम्बोर्गिनी हो, अगर मैं कैपेबल हूँ फिर भी मैं ये सोचूंगा कि 10 साल बाद खरीदना मेरे लिए थोड़ा सा you know एक right socially you know environment के लिए होगा। प्लस अगर आपके शौक है, अलग थिंकिंग के हो, तो वो बात अलग है। लेकिन एक बात जो मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ, देखिए मैं फ्रैंकली आप लोगों से बातें कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि आप मेरी एज कैटेगरी के हैं, 25 से नीचे होंगे या फिर 25 से ऊपर होंगे, ठीक है। मैं 25 का हूँ, तो इसलिए आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आ रहा हूँ। तो देखिए, अगर आपका पैसा कहीं से भी सेव हो रहा है, ठीक है, चाहे आप 5 रुपये सेव कर रहे हो, चाहे 50 रुपये सेव कर रहे हो, चाहे 5,000, चाहे 50,000, चाहे 5 लाख रुपए, तो आप लोगों को अपना सबसे पहला इन्वेस्टमेंट है वो म्यूचुअल फंड की तरफ मूव करना चाहिए। देखिए, जब मैंने भी म्यूचुअल फंड के बारे में सुना था तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि चलो यार, मुझे किसी भी तरह की चिंता नहीं करनी होगी कि कहाँ इन्वेस्ट करना है पैसा, बस किसी एक फंड मैनेजर को देना है और वो अपनी तरफ से पैसा लेकर के, हमने 500 रुपये दिए हैं, वो और कई सारे लोगों के 500 रुपये लेकर के एक बड़ी-बड़ी अच्छी-अच्छी कंपनियों में पैसा लगाएगा और छोटी-छोटी कंपनीज में भी पैसा लगाएगा, तो हमें अगर वो बढ़ती हैं तो हमें अच्छा फ़ायदा होगा, ठीक है। क्योंकि जितना आप पैसा लगा रहे हो उससे कहीं ज़्यादा लोग 10 गुना, 15 गुना या फिर आपसे भी कम पैसे लोग लगा रहे होंगे, लेकिन आपकी जो इक्वलिटी है जितने की यूनिट आपको पड़ेगी उतने की ही यूनिट जो पचास हज़ार रुपये लगा रहा है उसमें वो उनकी भी पड़ने वाली है। तो मैंने शुरुआत में एक मिस्टेक करी दोस्तों कि मैंने स्मॉल कैप फंड्स को चूज़ करा, ठीक है। अब स्मॉल कैप फंड्स में क्या है दोस्तों कि ये जो होते हैं ये थोड़े से पैनी स्टॉक्स होते हैं। जो भी म्यूचुअल फंड के फंड मैनेजर होते हैं जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो थोड़े पैनी स्टॉक्स होते हैं, क्योंकि वो मार्केट में नए नए आए होते हैं, उनका मार्केट कैपिटलाइजेशन उतना बड़ा नहीं होता है, वो धीरे धीरे मूव करते होते हैं। अगर अच्छा मूव कर गए तो अच्छे रिटर्न निकल करके आते हैं, लेकिन अगर अच्छा मूवमेंट नहीं आया, उनमें कुछ नेगेटिव ग्रोथ हुई तो आप लोगों को भी नुकसान होता है। तो वही चीज़ मेरे साथ हुआ दोस्तों, तीन से चार महीने तक मुझे अच्छी रिटर्न देखने को मिली म्यूचुअल फंड में जब मैं इन्वेस्टमेंट किया स्मॉल कैप में। फिर उसके बाद मुझे नेगेटिव रिटर्न देखने को मिला, ठीक है। तो ऑलमोस्ट मैंने लगभग इक्कीस उक्कीस हज़ार रुपये खुद का पैसा जो मेरा कैपिटल था वो इन्वेस्टमेंट किया था, और मुझे जो मेरा प्रेजेंट कैपिटल दिखा रहा था ऑलमोस्ट नाइनटीन थाउजेंड के आसपास दिखा रहा। तो मैं वहाँ पे परेशान हो गया और मैंने वहाँ से पैसे अपने पुल कर लिए, ठीक है। वहाँ से मैंने अपने पैसे निकाल लिए क्योंकि मैं डर गया। और जब जब भी जब भी आपका पैसा डाउन जाने लगता है ना तो आपके पास नेगेटिव न्यूज़ भी बहुत सारी आने लगती हैं कि Share Market इस तरह का है, इस तरह की चीज़ें हैं, कालाबाजारी होती है, ऐसे ऐसे फ्रॉड होते हैं, ये म्यूचुअल फंड, मतलब अलग अलग तरीके की चीज़ें आप लोगों के सामने निकल करके आने लगती हैं। तो फिर आप लोग तुरंत वहाँ से पैसा खींच लेते हो, कहीं मेरा भी पैसा और डाउन ना चला जाए और नुकसान ना हो जाए मुझे। वो सबसे बड़ी गलती मैंने करी क्योंकि मैंने किसी भी तरह की एनालिसिस नहीं की थी, मैंने लालच में आकर के इन्वेस्टमेंट किया था। जो भी मैंने पाँच से छः महीने तक इन्वेस्टमेंट किया वो सारा पैसा मैंने निकाल लिया नुकसान के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों जो मैंने मिस्टेक करी उन मिस्टेक्स में आप लोगों को सीखना है। सबसे पहले जो मैंने मिस्टेक करी कि मैंने म्यूचुअल फंड को सीखा नहीं कि म्यूचुअल फंड आखिर क्या है, किस तरह से काम करता है सही तरीके से, ठीक है, और किस तरह से हम अपना इन्वेस्टमेंट इसमें बना करके रिटर्न निकाल सकते हैं, ठीक है, कितने समय तक हम अपना इन्वेस्टमेंट बना करके रिटर्न निकाल सकते हैं, म्यूचुअल फंड की आखिर स्ट्रेटेजी काम कैसे करती है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को लर्निंग पे फोकस करना होगा। एक एक वर्ड्स को जो इसमें यूज होते हैं, expense ratio, direct, regular, alpha, beta, ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए, जिससे कि आप लोग फ्यूचर में किसी भी फंड में इन्वेस्टमेंट करें या फिर प्रेजेंट में भी किसी फंड में इन्वेस्टमेंट करें तो आप लोगों को पता चल पाए कि आखिर ये चीज़ें क्या है और क्या बताती हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों जो मेरे एक्सपीरियंस है आप लोगों को समझना है वो ये है कि आप लोगों को पैनिक होकर के डिसीजन नहीं लेना है। जैसे कि अभी मैंने स्मॉल कैप को, आ, स्मॉल कैप का एग्जाम्पल दिया, ठीक उसी के दो महीने बाद सेम फंड दोस्तों आप लोगों के लिए अगर इन्वेस्टमेंट मैं उसमें बना रहता और यूनिट्स उस समय खरीदता, ठीक है, जब मुझे नेगेटिव रिटर्न दिखा रहा था तो मुझे और अच्छे रिटर्न देखने को मिलते, ठीक है, मेरे पैसे लगभग दोगुने हो गए होते, ठीक है, जो मेरा इक्कीस हज़ार था वो ऑलमोस्ट चालीस हज़ार के कैपिटल के साथ वैल्यू दिखाता मुझे। तो यहाँ पे मैंने मिस्टेक करी कि आप लोगों को दोस्तों कभी भी मार्केट की पैनिक की वजह से अपना पैसा नहीं निकालना है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने के बाद, क्योंकि देखिए म्यूचुअल फंड एक फंड मैनेजर है जो वो अपने हिसाब से आपका पैसा लेकर के एक सिक्योर्ड आ, आ, कह सकते हैं कि आप लोगों का स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करता है। वो अपनी तरह से पूरी कोशिश करता है कि जितने भी स्मॉल कैप की कंपनीज हैं वो बिल्कुल से सही तरीके से काम कर रही हों, ठीक है, और उनमें आप लोगों का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, क्योंकि देखिए जो भी स्मॉल कैप की कंपनीज हैं अब सभी में एक बार में पैसा नहीं डाल दिया जाता है, देखा जाता है कि कौन किस में ज़्यादा पोटेंशियल है आगे बढ़ने की, किस तरह की बैलेंस शीट वगैरह है, तो फंड मैनेजर और उनकी टीम पूरी एनालिसिस करती है, तो वहाँ पे आप लोगों का पैसा लॉन्ग टर्म में ग्रोथ होता है, ठीक है। अगर यही आप लोग शॉर्ट टर्म्स के गोल लेकर के चल रहे हो कि भैया स्मॉल कैप में जैसे रवि ने बताया कि आठ महीने में पैसा उसका डबल हो जाता अगर वो उसी फंड के साथ बना होता, तो ऐसा नहीं होता है दोस्तों। वो एक ऐसी कंडीशंस होती है जो कभी-कभी आप लोगों के सामने आ जाती हैं। हमेशा आप लोग कभी भी म्यूचुअल फंड में आए, जो आप लोग सबसे बड़ी गलती करते हैं कि शॉर्ट टर्म गोल्स के साथ आते हैं और फिर वहां से बहुत ज़्यादा उम्मीद लगा लेते हैं। आप लोग हमेशा सोचिए, जो भी युवा आ रहा है, जो भी इन्वेस्टमेंट करने आ रहा है, मैं तो कह रहा हूँ सभी बिगनर्स के लिए, चाहे आप किसी भी एज वर्ग के हैं, तो आप लोग कम से कम, कम से कम की बात कर रहा हूं, कम से कम तीन साल के बारे में सोचिए। तीन साल में पैसा आप लोगों का नेगेटिव जा रहा है, आप लोगों को एवरेज उसमें करते जाना है, उसमें पैसा डालते जाना है, मार्केट जितना डाउनफॉल आए आप लोगों को उसमें पैसा इन्वेस्ट करते जाना है। इससे आप लोगों का एवरेज हो पाएगा और आप लोगों की जो यूनिट्स की प्राइस है वो कम हो पाएंगी, ठीक है। जब मार्केट दोबारा से रिकवर करेगा, जो पुरानी प्राइस भी पे आएगी, तो वहाँ पे भी आप लोगों को पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिलेंगे। तो ये एक स्ट्रैटेजी होती है जो धीरे धीरे मुझे आगे चल करके समझ में आई। अब दोस्तों जब मुझे ये सारी चीज़ें समझ में आ गई, जहां मैंने दो हज़ार का लॉस किया शुरुआत में म्यूचुअल फंड में, मैं स्टॉक मार्केट की बात नहीं कर रहा हूं, स्टॉक मार्केट में मैंने बहुत कुछ लॉस करके सीखा है, ठीक है, तो उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। अगर आप लोग उसके बारे में कोई वीडियो चाहते हैं तो वो आप लोग मुझे नीचे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं एक वीडियो जरूर आप लोगों के लिए बनाऊंगा। यहाँ पे दोस्तों अब क्या करना है आप लोगों को, जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी की जो मैंने बात करी अभी आप लोगों के सामने, तो मैंने पूरी एनालिसिस करी, कई सारे कोर्सेज ज्वाइन किए, लोगों से बात करे जो ऑलरेडी इस फील्ड में अच्छा काम कर रहे हैं, तो उन सभी का मैंने जब एक निचोड़ निकाला कि आखिर वो कहना क्या चाहते हैं, ठीक है, तो मुझे समझ में आया कि आप लोगों को इंडिया की इकोनॉमी पे पैसा लगाना चाहिए, ठीक है। सभी की चीज़ें समझ में आई मुझे, और जो मेरा आउटपुट निकल करके आया कि मुझे इंडिया की इकोनॉमी पे पैसा लगाना है। अगर मुझे लगता है कि इंडिया की इकोनॉमी ग्रो करेगी, ग्रो कहाँ से करेगी, ग्रो वहीं से करेगी, क्योंकि जो मेन आधारभूत होते हैं हमारे देश के वो होते हैं व्यापारी, ठीक है, क्योंकि वो अगर अच्छा करेंगे तभी हमारा देश भी आगे बढ़ेगा, तभी हमारे देश की जीडीपी आगे बढ़ेगी। गवर्नमेंट तो अपना जो काम करती है वो उनके केवल बात ही होते हैं, ठीक है, जो काम करते हैं व्यापारी करते हैं, कंपनीज करती हैं, अगर वो अच्छा कर रही हैं तभी देश की जीडीपी, देश की इकोनॉमी ग्रोथ करती है। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को समझना है कि ये फाइंड आउट आप लोग कहाँ करेंगे। आप लोगों के पास एक बेंचमार्क होता है, ठीक है, इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज, इंडिया की टॉप थर्टी कंपनीज कौन सी हैं। अब सभी कंपनीज में तो आप पैसा नहीं लगा पाएंगे, तो आप लोगों के लिए म्यूचुअल फंड में एक फंड कैटेगरी आती है INDEX FUND।
अब INDEX FUND क्या है दोस्तों? INDEX FUND होता है निफ्टी 50 में, सेंसेक्स 30 में। अब निफ्टी 50 क्या है कि इंडिया की टॉप 50 कंपनीज जो Share Market में लिस्टेड हैं, आप लोगों का पैसा लेकर के वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है, एलोकेशन किया जाता है किस किस कंपनी में कितना। जिस तरह से निफ्टी 50 का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, जिन जिन स्टॉक के जितने जितने आ, कह सकते हैं कि वेटेज लेकर के बैठा होगा, उस बेंचमार्क के अकॉर्डिंग आप लोगों का पैसा उसमें इन्वेस्ट करा जाएगा। इसी तरह से सेंसेक्स 30 का भी प्लान आता है, ठीक है, और निफ्टी 100 का भी प्लान आता है, तो उसमें 100 कंपनीज पूरी आ जाती हैं, जिसमें आप लोगों के स्मॉल कैप भी इंक्लूड होती है, एक तरीके से डाइवर्सिफाइड हो जाता है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, जो मेरी लर्निंग से मुझे निकल करके आया, कि आप लोगों को हमेशा निफ्टी 50 वाले प्लान को या फिर सेंसेक्स 30 वाले प्लान को चूज करना चाहिए। अगर आप टॉप 30 तक में पैसा डालना चाहते हैं तो टॉप 30 वाली में जाइए, निफ्टी 50 में जाना चाहते हैं तो निफ्टी 50 50 कंपनीज का आपका एक्सपोजर होगा। तो मेरे ख्याल से निफ्टी 50 एक बेस्ट ऑप्शन होगा, जिससे कि आप लोगों का पैसा बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाइड हो पाएगा 50 कंपनीज में। और जो यहाँ पे दोस्तों एक्सपेंस रेशियो नाम की एक चीज़ होती है, जिसमें आपको फंड मैनेज करने के लिए पैसा देना पड़ता है। जैसे कि आप लोग किसी भी सीए के पास जाते हैं, अपने आईटीआर फाइलिंग करवाते हैं या फिर इनकम टैक्स ऑडिट वगैरह करवाते हैं, तो वहां पे क्या होता है कि आप लोग उसमें कुछ चार्जेस लेता है, ठीक है, आपके अकाउंट को मैनेज करने के लिए। उसी तरह से आप लोगों का पैसा मैनेज करने के लिए, उसमें इन्वेस्ट करने के लिए एक फंड मैनेजर है और उसकी पूरी टीम है, काम कर रही है, तो वो भी आपसे पैसा चार्ज करते हैं, जो कि आपके पूरे फंड का एक परसेंट होता है, एक परसेंट से कम होता है, मैक्सिमम दो परसेंट तक जाता है, ठीक है। लेकिन यही चीज़ अगर आप लोग आते हैं इंडेक्स फंड्स में तो ये चीज़ें कम होती हैं। यहाँ पे आप लोगों का पॉइंट वन ज़ीरो या फिर पॉइंट टू फाइव, एक परसेंट से कम होता है। एक्सपेंस रेशियो के मामले में भी ये कम होते हैं। प्लस यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म में बेहतर रिटर्न भी देखने को मिलते, आ, मिल, आ, देखने को मिलता है। तो I hope दोस्तों ये जो कुछ गलतियां हैं जो मैंने करी वो आप लोग समझे होंगे। अब यहाँ पे जो लास्ट और आखिरी और प्रो टिप्स मैं आप लोगों को देना चाहूँगा कि देखिए आप लोग जितना जल्दी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करेंगे उतना जल्दी आप लोगों के लिए बेहतर होगा। क्योंकि देखिए मैंने अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करा ट्वेंटी से, ठीक है, नाइन्टी से भी मैं थोड़ा बहुत कर रहा था, लेकिन वो चीज़ें मैं समझदारी के साथ नहीं कर रहा था। तो ट्वेंटी से मैंने स्टार्ट करा और धीरे-धीरे इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। और वही चीज़ें मैं सोचता हूँ कि जब मैं फिफ्टीन से अपने कुछ पैसे सेव करता तो आज मेरे पास कुछ और ही पैसे होते हैं। क्योंकि जब हमारे पास जब पैसे इन्वेस्ट करने के लिए होते हैं दोस्तों, तो वो पैसे कहीं ना कहीं से, अगर हमारे मेंटालिटी सेट है तो वो कहीं ना कहीं से हमारे पास इकट्ठा हो ही जाती हैं। तो आप लोगों को दोस्तों जितना जल्दी हो सके, ज़रूरी नहीं है कि आप दस साल के हो, ग्यारह साल के हो, अगर आपको मेरी बातें स्ट्राइक कर रही हैं, अगर आपको समझ में आ रही हैं, आपके कुछ फ्यूचर्स गोल है, ड्रीम है, तो यहीं से आपके पूरे हो सकते हैं। एफ डी आर डी आपके ड्रीम्स नहीं पूरा करा सकते, क्योंकि उनकी एक बाउंडेशन है, फिक्स्ड रिटर्न है, और समझ सकते हैं कि छः से सात परसेंट आपको कितना रिटर्न निकाल करके दे देगा, ठीक है। अगर आप लाख रुपए भी डालते हो तो एट the end of फिफ्टीन ईयर्स आपके दो लाख हो सकते हैं, आपके ढाई लाख हो सकते हैं, आपको उतने में कुछ नहीं हो पाएगा। आपको इन्फ्लेशन का भी ध्यान रखना है। तो एक म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट आप लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन है। बाकी Share Market भी है, लेकिन उसमें आप लोगों को एनालिसिस की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोगों को कुछ हेल्पफुल लगा होगा। अगर आप किसी बच्चे के पिता हैं, अगर आप पेरेंट्स हैं, नाना नानी कोई भी हैं, तो आप अपने बच्चों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए और उनको बताइए कि इम्पोर्टेंस क्या है अपने पैसे को सेव करने के लिए। कई कई मेरे फ्रेंड्स ऐसे हैं दोस्तों जिन्होंने पैसे सेव करके आज अपनी पढ़ाई वो कंप्लीट कर रहे हैं, उनको एजुकेशन लोन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। आप अपने बच्चे को सिखा सकते हैं, वो भी इस तरह से कर सकते हैं अपने अर्ली एज से, और आप लोगों को एजुकेशन लोन लेने से बचा सकते हैं और उनको फिनांस की भी नॉलेज अच्छी होगी, उनका माइंड भी काफ़ी अच्छा डेवलप होगा। तो ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। ये पूरा पर्सनल एक्सपीरियंस था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। जो मेरे एज कैटेगरी के हैं, जो मेरे कम है, मेरे छोटे भाई हैं, वो भी इस चीज़ों को लेकर के थोड़ा सीरियस हो जाए, क्योंकि आगे चल करके जॉब देख ही रहे हैं कि किस तरह से जॉब की कटौती हो रही है, प्लस जो जॉब है वो भी नहीं मिल रही लोगों को। तो हो सकता है कि फ्यूचर में आप लोगों के साथ भी ऐसी दिक्कतें आए, क्योंकि देखिए पॉपुलेशन जहाँ बढ़ेगी वहाँ पे कॉम्पिटिशन भी बढ़ेगा। तो आप लोगों को अपना बैक एंड बना करके चलना है। दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। इसी तरह की और वीडियोस चाहिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहेंगी। कोई भी क्वेश्चन हो, अगर आप मुझे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आकर के मुझे फॉलो कर सकते हैं। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।